यू, तो यू को हमी कहां ड़ाज़ करना पड़ेगा? स्टार्ट में कीजेगा, यू, I love, मिडिल में कीजेगा, I के बार, I, you love, कोई मीनिंग नहीं है, तो उसको हम लास्ट में ड़ाज़ करेंगे, ट्रीक है? तो किस तरा किजियेगा तो आप लिख लिखे लिजिए Inserting a new node at the end of a singly linked list okay this is the start and this is the avail ठीक है और तो लिख स्टार्ट किया जाएं इसी को थोड़ा सब मोडिफाय करेंगे और यहें आपको सम्झा देंगे यह node already present है आप node को कहाँ add करना चाहते हैं यहाँ पर ठीक है तो node को add करने से पहले अपना पहला condition check out कर लिजिए कि क्या available memory है या नहीं है this part अगर यह true होता है तो आप overflow का message दीजिए कि आप कोई new node add नहीं कर सकते हैं आपके आपके पास available pool में memory पड़ा हुआ है आपको एक memory मिल गया तो क्या कीजेगा उस memory को आपके जो जो new node को create कर रहे हैं उसको दे दीजिए ठीक है मैं आप यह नीचे देख रहे हैं उसके बाद कि आपके देखें जो टेखें यह जो कर देखें हैं कि आई एल ओ वी ए अभी तक फिलाल को यह इंग था आप यहां एक निव नोट को एड़ करना चाहते हैं यह आपका मक्सद था तो आप क्या कीजिए आप एक निव नोट को क्रिएट कर लिजिए और इसमें हम यू को एड़ करेंगे आपका स्टाट फिलाल कहां पर है इस पॉइंट शिमिलर प्रोसेस आप एक पॉइंटर वैरियेबल ले लिजिए यह यह पी टी आर ताकि उस पॉइंटर वैरियेबल का इस्तिमाल करके हम पता कर सकें कि यह जो है लिंकेट लिस्ट कहां खतम हो रहा है ठीक है तो पी टी आर को आपका जो स्टाट वैरियेबल है उसके लोकेशन को आप पी टी आर में एस्साइंड कर दिजिए क्लियर तो दैन पी टी आर भी आपका कहां आ गया दिस पॉइंट उसके बाद आप अपने पॉइंटर वैरियेबल को पी टी आर को एक एक नोड करके बढ़ाते जाएंगे कब तक जब तक कि आपको नल नहीं मिल जाता है ठीक है इस पॉइंट पे आके आपके पी टी आर का जो नेक्स्ट है वह नल फैंड करता है तो आप क्या कीजेगा जैसे ही आपको नल मिलता है तो उस पी टी आर के नेक्स्ट वैल्यू को आप जिस नोड को एड करना चाहते हैं उसका एड्रेस एसाइन कर दिजिए बस आपका काम क्या हो गया हो गया इस नोड का जो एड्रेस था यहां से नल हटाई है और उसको एसाइन कर दिजिए और इस इस वोल्डिंग भाइब इस और आपका जो यह था तो नॉल था है अल्डेडि उसमें कोई दिक्कत था नहीं तो चलिए अलिटल बीट ऑफ मोडि आपकेशन गूजेर नियू नोड एवेलेबल एवेलेबल नेक्स्ट नियू नोड डेटा नियू नोड का जो डेटा पार्ट था अब उसको इन स्लाइस की जिए यहां आई था हम्यां क्या कर रहे हैं यू और नियू नोड का जो नेक्स्ट पार्ट है वह क्या है आपका लास्ट नोड है तो उसका नेक्स्ट पार्ट कितना होना चाहिए नल होना चाहिए तो जस्ट इसको आप एन स्लाइस लीजिए नल उसके बाद आप एक पॉंटर वैरिएबल लीजिए प्टर जिसको स्टाट का अड्रस अस्ट पिछे स्टेप नमर् सेक्स पी टी आ एर नल बी एस टी ए री टी एक ए डैन अपका पी टी आर भी फिलाहल इस थी को बोल का के रखा है दैन आप अपने पी टी आर के वैरियेबल को चेक आउट किजिए या अपने कंदिशन को चेक आउट किजिए वाइल ठीक है PTR next not equals to null जब तक PTR next not equals to null होता है तो अब क्या कीजिएगा अपनी PTR को बढ़ाते जाएए तकि वो next node को access करता जाए तो just ठीक है? ओके? step number seven this is step number eight और यहां लिखियेगा repeat step eight while PTR next not equals to null ठीक है? और चैसे ही आपको null मिलता है तो आप क्या कीजिएगा? PTR का जो next है उसको अपने new node के value के साथ initialize कर दीजएगा तो just अपने PTR का जो next है that is उसको आप new node के साथ initialize कर दीजए ठीक है? और उसका termination कर दीजएगा यहां जगा नहीं है मैं आपको यहां step करके दिखा देना हूँ तो हुए गया लगए लगए लास्ट एक्जिप एक्जिट लिखना है अपने लिजएगा PTR next new node आपका जो new node था उसका जो address था आपने PTR next में assign कर दिए मालजे आपका PTR next null पे आके क्या हुआ? रुख गया था तो आपने क्या किया? जैसे ही आपने null read किया जैसे ही आपने null को read किया आप यह terminate होगा while loop और आपका PTR का जो next है आपके new node का जो location है उसको initialize कर दिजएगा तो आपके new node का location क्या है? new node आपका यहां pointing है ना? आपके आवेल new node इसमें आप उसके location को दे दीजी और हमने new node के data part को new node के next part को ओल्री null set किया हुआ है और data part को भी set किया हुआ देखे यू यहां आ जाएगा आपका क्या यू इसम्पल आप तो असा start variable को start जो pointer है उसको हलका से modify कर दिजेगा exit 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 और कुछ ज्यादा नहीं है उसमें तो हमने दो देख लिया कल आप दो और देखिएगा कि कैसे insert किया जाता है उसके बाद हम delete operation देखेंगे तीन देखेंगे और इसकी coding की जाएगी आप जो भी algorithm है जो मैंने आपको अभी तक दिखाया यहां पर ठीक है उसकी आप लोग कोडिंग कीजिएगा या मैं ही आपको कोड कर दूंगा यहां पर और लैब में आप उसको बिना देखेंगे जिएगा और during coding time मैं आप मैं इसको आपको एक बार और हलका सा माइनर समझा दूंगा तो उस दिन अभी तक जो भी algorithm आप लिख रहे हैं मैं इसका नोट्स जो है आपको दे दूंगा जिस दिन हम प्रोग्राम करेंगे और काफी बड़ा प्रोग्राम होगा उस दिन आप उस algorithm को लेके आएगा और पढ़के आएगा तो आज के लिए इतना ही अब हमारे जो YouTube की वीवर हैं उनके लिए अगर आप यहां से डिटा स्टाक्चर के कुछ भी कॉंसेट को सीख पा रहे हैं तो आप हमें लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप सभी का आज के लिए धन्यवाद आपसे कल फिर मुलाकात होगी